question number 4 हमें इसे ही simplest form में change करना है चीक है तो पहले मुझे यह बताओ कि यह formula यहाद है कि नहीं पिछले वाले question में भी हमने यह formula देखा था और example number 4 में भी हमने इसके उपर अच्छे से बात की थी है ना cost to x हमारा equal होता है इनके note कर लो अगर आप x की value x by 2 put करोगे तो हमें cost x की value मिल लाएगी simple सी बात मिलेगी की नहीं मिलेगी x हमारा कुछ भी हो सकता है कोई भी value put कर सकते हो आप तो आप अगर x की value x by 2 put करोगे तो यह मिल लाएगा हमें यह बात मानते हो है कि नहीं? जहाँ पर x हो हमाँ पर x by 2 put करो तो आपको cost x की value मिलेगी यह same ही है दोनों चीज़ कुछ भी अलाग नहीं है दोनों में है ना? अभी फिलाल हमें cost x की ज़रूरत है क्योंकि यहां पर क्या है? 1-cost x है तो यह हमें ज़रूरत की नहीं है हमारी काम की नहीं है भी अटादो से तो इसे देखो आप और मुझे बताओ कि इस formula की हैप से 1-cost x की value क्या आएगी यहां पर cost x है जो की equal होता है इसके तो अगर मैं minus 1 को इससाट ले आता हूँ है ना? तो मुझे क्या मिलेगा? minus 1 इससाट आखे plus 1 हो जाएगा तो मुझे मिलेगा 1 plus cost x x is equal to इधर क्या है 2 cos square x by 2 यह सोर नो? एक ही बात है अगर मैं इसकी और इसकी बात करूँ तो इजह देखो यहां पर क्या है 1 minus 2 sin square x by 2 है cos x को इस साट ले आओ और 2 sin square x by 2 को इस साट ले जाओ तो हम में क्या मिलेगा? 1 minus cos x हैगा इधर तो minus cos x is equal to 2 sin square x by 2 यह सोर नो? एक ही बात है है ना? बस हमने एक को उस साट ले गए दूसरे को इस साट ले लिया चीक है ना? तो यह मैं put करने वाला हूँ है आपर तो put कर दू तो मुझे क्या मिलेगा है आपर? इसे कुछ माल लो इसे माल लेते हैं y ताकि बार बार ना लिखना पड़े हैं हमें तो हमें y की value क्या मिलेगी? 10 inverse bracket के अंदर under root इसकी value है मर पास 1 minus cos x की 2 sin square x by 2 तो 2 sin square x by 2 upon में नीचे क्या आएगा 2 cos square x by 2 कहां से आई value है? यहां से आई ठीक है? तो 2 से 2 cancel तो हमें क्या मिला? y is equal to 10 inverse under root के अंदर sin square x by 2 upon में cos square x by 2 मतलब 10 square x by 2 ठीक है? कोई दिक्कत square से under root cancel तो हमें क्या मिल जाएगा? 10 x by 2 मिलेगा square से under root cancel तो अब देखो 10 और 10 inverse cancel हो गया तो हमें क्या मिला? y के value क्या मिली x by 2 में मिल गई यह हमारा छोटा सा answer आगया ओके? और आपके याद कर रखना है यह याद रखना है ठीक? जाओ तो note कर लो और इसे भी note कर लो ताकि जब भी यह देखो न 1 minus cos x और 1 plus cos x तो सीधा हमार दिमाग में आ जाए कि यह इसके इकोल होता है यह इसके इकोल होता है ठीक है?